यहाँ example में आपके सामने एक data है जो कि दिखरा है मुझे इसमें से incentive देना है और incentive का rule कहता है कि greater than 50 और less than 80 मतलब कि 50 to 80 के बीच में हुआ तो मुझे 500 का incentive देना है अदर बाइज 0 देना है अब problem है कि एक if में हम एक ही condition लगा सकते है इसलिए हम यहाँ लगाएंगे formula and and formula में हम देंगे कि greater than equal to 50 और फिर वापस इसको select करके बोलेंगे less than equal to 50 और फिर enterprise करेंगे enterprise करेंगे result जो आएगा true false में आएगा क्योंकि if जो है हमेशा true false में result देता है अगर मालेज इस पर मैं यहाँ पर हिट्री करना था हाँ true false में result देता है अब इस true false हाँ हाँ है अलो सर बुलिए है अलो अब है इस में यहाँ 800 और यहाँ पर जीरो करके एंटरपेस कर देंगे